अलवर में तेज होती गर्मी के साथ पानी की समस्या भी गहराने लगी है। कहीं नलों में पानी नहीं आ रहा तो कहीं बोरिंग लगाने को लेकर विवाद की स्थिति बनी हुई है। कोतवाली थाना अंतर्गत विकास पथ पर बोरिंग लगाने को लेकर दो वार्डों के लोगों के बीच में विवाद की स्थिति बन गई। सूचना के बाद कोतवाल अध्यात्म गौतम जाप्ते के साथ मौके पर पहुंचे, जहां जलदाय विभाग के कर्मचारियों की मौजूदगी में लोगों से समझाइश की गई और बोरिंग से बराबर का पानी दोनों इलाकों में देने की सहमति बनाई गई, जिसके बाद कहीं जाकर ये विवाद शांत हुआ।
ये पी एच ई डी विभाग की तरफ से बोरिंग करवाया जा रहा था, इसके लिए बोरिंग सैंक्शन हुआ था। यहाँ पर दो वार्डों को लेकर के आपस में विवाद था कि हमारे यहाँ बोरिंग होना चाहिए, हमारे यहाँ पानी की कमी है, और इनमें इस तरीके से समझौता कराया है कि इस बोरिंग में जो भी पानी निकलेगा वार्ड नंबर ग्यारह को भी पानी उपलब्ध करवाया जाएगा। इसके बाद लोग इस बात पर सहमत हो गए और बोरिंग कार्रवाई शुरू करवा दी गई। समझाइश कर दी है। समझाइश करा दी।
जिस प्रकार से गर्मी प्रदेश में अपने पूरे प्रकोप पर है तो पानी की समस्या जो है वो भी गहराने लगी है। अलवर से आपको खबर बता रहे हैं, यहाँ पर बोरिंग लगाने की बात को लेकर कॉलोनी के दो पक्षों में यहाँ पर विवाद हुआ। पुलिस ने हालांकि समझाइश कर पूरे मामले को शांत कराया, लेकिन जिस प्रकार से प्रदेश में गर्मी के साथ में जो जल की संकट है वो गहराने लगा है, तो प्रशासन भी लगातार पानी की जो समस्या है, पेयजल का जो विवाद है, उससे सुलझाने के लिए लगातार प्रयास कर रहा है।